The Charming, The Stylish, The Debonair, Mr. Evergreen और भी ऐसे कुछ विशेशन है जो एक ही इंसान के संदर्ब में अक्सर कहां या लिखा गया है And that person was none other than the immensely talented देवानन्द सहाब देवानन्द सहाब ने अपने छे दशक लंबे करियर में सौ से भी ज़्यादा फिल्मों में काम किया है वो ना सिर्फ एक अक्टर थे बलकि उन्होंने प्रेडिूसर, राइटर और डिरेक्टर की हैसियत से भी फिल्मों में काम किया है देवानन्द सहाब की फिल्म में न सिर्फ अपने कहानियों की वज़े से जानी जाती थी बलकि उनके कई फिल्मों के गाने इतने ज्यादा मशूर हुए कि आज भी लोग के ज़ुआ पर है देवानन्द सहाब का पूरा नाम था धरमदेफ पिशोरिमल आनंद उनका जन 26 सितंबर 1923 को शकरगड़ पंजाब ब्रिटिश इंडिया में हुआ था देवानन्द सहाब ने अपनी पढ़ाई गौर्मेंट कॉलिज लाहोर से पूरी की थी बहां उन्होंने इंगलिश लिटरेचर में बी ए की डिग्री हासिल की कॉलिज के जमाने से ही उनको फिल्मों का बड़ा शौक था इन फैक्ट अशोक कुमार जी की कुछ फिल्मे जैसे की अचुत कन्या और किसमत देखने के बाद देव सहाब को भी दादा मुनी जी की तरह एक पफॉर्मर बनना था और इसी तरह एक अक्टर बनने की ख्वाइश लेकर वे बॉम्बे आ गए मगर किसी फिल्म में बता और अक्टर चुने जाना इतना आसान नहीं था बॉम्बे में स्ट्रगल करते हुए रोजी रोटी का माना भी जरूरी था इसलिए उन्होंने चर्च गेट के मिलिटरी सेंसर्ज आफिस में काम करना शुरू कर दिया जो खत मिलिटरी के आफिसर्ज अपने घरवालों को भेचते थे उनमें अंजाने में लिखी हुई कोई भी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को काटना यानि सेंसर करना ये मिलिटरी सेंसर्ज आफिस के करमचार्यों का काम था देव साब अब ये काम करने लगे थे इसके अलावा एक्टर बनने से पहले देव साब ने एक अकौन्टनसी फर्म में as a club भी काम किया था देव सहाब को उनका पहला ब्रेक दिया था प्रभाद फिल्म्स के बाबुराव पाई जी ने एक दिन देव सहाब प्रभाद फिल्म्स के स्टूडियो के बाहर इंतजार कर रहे थे और जैसे ही बाबुराव जी स्टूडियो पहुचे उनकी नजर इस नए लड़के पर पड़ी वो अंदर गए और किसी को भेच कर उन्होंने देव सहाब को अंदर बुलवा लिया देव सहाब ने उनसे अपने एक्टर बनने की मंच्छा जाहिर की पाबुराव जी को इस नए लड़के में कुछ तो अनोखी बात नजर आई उन्होंने देव सहाब को दूसरे दिन दोबारा स्टूडियो आने को कहां और कहां कि उनके डिरेक्टर उनसे एक बार मिलना चाहेंगे डिरेक्टर थे पियल संतोशी जी जाने माने फिल्मेकर राजकुमार संतोशी जी के पिताजी देव सहाब का स्क्रीन टेस्ट लिया गया जो पियल संतोशी जी को पसंद आया और इसी तरह देव सहाब ने अपनी पहली फिल्म साइन कर ली फिल्म थी हम एक है जो 1946 में रिलीज हुई थी इसके बाद उन्होंने दो और फिल्में की मोहन और आगे बढ़ो मगर इन फिल्मों से देव सहाब को वो पहचान वो पॉपिलारिटी नहीं मिली जिनकी शायद वो खुद भी उम्मीद कर रहे थे लेकिन 1948 में आई फिल्म जिद्धी उनकी पहली बड़ी हिट फिल्म साबित हुई ये फिल्म उन्हें एक्टर प्रेडियूसर अशुक कुमार जी ने ओफर की थी जी हाँ अशुक कुमार जी जिनके फैन खुद देव सहाब काफी समय से थे ये फिल्म किशोर कुमार जी की भी पहली फिल्म थी as a playback singer इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों के गानों में देव सहाब को अपनी आवाज दी फिल्म जिद्धी के सक्सेस के बाद देव सहाब ने अपने बड़े भाई चेतन आनन जी के साथ मिलकर एक production company के शुरुआत की जिसका नाम था नव केतन फिल्म्स नव केतन फिल्म्स की पहली फिल्म थी अफसर जो बॉक्स आफिस पर ठीक टाक चली थी फिल्म हम एक है जो जैसे मैंने बताया देव सहाब की पहली फिल्म थी इसी फिल्म के शुटिंग के दौरान उनकी मुलाकात हुई थी तजीनिस फिल्मेकर गुरुदत जी के साथ जो खोद इस फिल्म के एसिस्टन डिरेक्टर और कोरेग्राफर भी थे हब उस वक्त तो उन दोनों को ये इल्म भी नहीं था कि दोनों ही आगे चलकर फिल्म जगत के दो महान हस्तिया बनने वाले है शुटिंग के दौरान उनकी अच्छी खासी दोस्ती हुई और उन्होंने एक दुसरे से ये वादा किया कि अगर दोनों में से कोई एक कामयाब होता है तो वो दुसरे की मदद करेगा यानी अगर गुरुदत सहाब बड़े डिरेक्टर बन जाते है तो वो देव सहाब को as an actor अपनी फिल्म में लेंगे और अगर देव सहाब बड़े एक्टर या producer बन जाते है तो वो गुरुदत सहाब को अपनी फिल्म में as a director ले लेंगे अब इस वादे को पूरा करने का वक्त आ चुका था देव साहब ने नव के तिन फिल्म्स के दूसरे फिल्म के लिए गुरुदत साहब को ऐस डिरेक्टर ले लिया फिल्म थी बाजी जो 1951 में रिलीस हुई ये फिल्म बहुत ही बड़ी हिट साबित हुई और लोगों ने इसे काफी पसंद किया गुरुदत साहब ने भी अपने वादे को पूरा किया और देव साहब को 1952 की फिल्म जाल में लीड रोल दे दिया इस फिल्म के प्रेडिसर थे टी आर फतेचन फिल्म बाजी गुरुदत साहब की एस डिरेक्टर डेब्यू फिल्म थी ही लेकिन साथ ही साथ ही एक डेब्यू फिल्म थी एक्ट्रिस मोना सिंगा के लिए भी मोना सिंगा जिनको आम जनता कलपना कारतिक के नाम से जानने लगी थी कलपना कार्तिक ये नाम उन्हें चेतनानन जी ने दिया था फिल्म बाजी के बाद कलपना कार्तिक जी ने देव सहाब के साथ और भी फिल्में की फिल्म में जैसे की आंधिया, टैक्सी ड्राइवर, हाउस नंबर 44 और 921 ये सारी फिल्म में नव केतन फिल्म्स के अंडर ही बनी थी फिल्म टैक्सी ड्राइवर के शूटिंग के दौरान, देव साहब और कलपना जी के बीच प्यार हुआ और दोनों ने शादी करने का फैसला कर लिया सिमे गरेवाल जी को दिये हुए इंटर्वियू में देव साहब ने इस बात का जिकर किया है उन्होंने बताया कि फिल्म टैक्सी ड्राइवर के सेट पर उन्होंने एक मैरेज रेजिस्टर को बुला लिया था फिर शूट के ब्रेक के दोरान देव साहब ने कलपना जी को इशारा किया और वे दोनों आर्ट डिपार्टमेंट में चले गए जहां वो रेजिस्टरार उनका इंतजार कर रहा था अपनी शादी रजिस्टर करवाने के बाद देव सहाब ने कलपना जी को एक अंगूटी पहना दी अब वो दोनों जब सेट पर लोटे अपने अगले सीन को शूट करने के लिए तब वहां मौझूद कैमेरा मैन ने कलपना जी के उली पर वो अंगूटी नोटिस कर ली में पहले से पता था वो तुरंथ समझ गए कि ये अंगूटी जरूर देव सहाब नहीं कलपना जी को दी होगी देव सहाब ने फिर उस कैमेरा मैन को ये हिदायत दी कि वो इस बात को अपने तक ही रखे और इसका जिकर किसी से ना करे बहराल इस फिल्म के रिलीज के बाद देव सहाब और कलपना जी ने अपने शादी का अनांस्मेंट कर दिया टैक्सी ड्राइवर भी बॉक्स आफिस पर हिट साबित हुई कलपना जी अपने करियर के पीक पर थी जब उन्होंने एक्टिंग से विदा ले लिया और अपने नीजी जीवन पर फोकस करने का फैसला किया 9-11 यह उनकी आखरी फिल्म थी यह फिल्म देव सहाब के छोटे भाई विजय आनन की भी डिरेक्टोरिल डेब्यू फिल्म थी देव सहाब खुद तो एक स्टार थे ही मगर वो एक स्टार मेकर भी थे उन्होंने कई ऐसे एक्टरों को अपनी फिल्मों में मौका दिया जो आगे चल कर बहुत ज़्यादा कामियाब होए इनमेंसे कुछ नाम है शत्रुगन सिना इन प्रेम पुजारी जरीना वहाब इन इश्क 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 टीना मुनिम इन देस पर देस तबू इन हम नौजवान जैकी श्रॉफ इन स्वामी दादा और अफकोस देव सहाब's most famous find जीनत अमान इन हरे रामा हरे कृष्णा वैसे ये बहुत कम लोगों को पता है कि देव सहाब और जीनत अमान की साथ में पहली रिलीस्ट फिल्म हरे रामा हरे कृष्णा नहीं थी बलकि उनकी पहली फिल्म थी एक international English फिल्म जिसका नाम था The Evil Within जो 1970 में रिलीस हुई थी इस फिल्म में देवानन सहाब और जीनत अमान जी के अलावा प्रेमनात, इफ्तिकार, MB Shetty, जगदिश राज और कई दुसरे इंडियन और इंटरनेशनल अक्टर्स थे ये फिल्म यूट्यूब पर अवेलेबल है तो अगर आप इस फिल्म को देखना चाते है तो इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते है देव सहाब की सबसे बड़ी हिट और सबसे ज़्यादा फेमस फिल्म है गाइड जो 1965 में रिलीज हुई थी ये फिल्म इंग्लिश में भी बनी थी मगर किसी कारणवश ये इंडिया में रिलीज नहीं हो पाई मगर ये वर्जिन अब यूट्यूब पर अवेलेबल है फिल्म गाइड राइटर आरके नारायन की इसी नाम पर छपी नॉविल पर आधारित है ये फिल्म 1965 में आसकर अवार्ड के लिए भारत की ऑफिशल एंट्री भी थी इस फिल्म को नैशनल अवार्ड फर बेस्ट फिल्म इन हिंदी और बेस्ट फिल्म का फिल्म फेर अवार्ड भी मिला था देव सहाब को उनका दूसरा बेस्ट आक्टर फिल्म फेर अवार्ड इसी फिल्म के लिए मिला था उन्हें पहला Film Fair Award मिला था फिल्म काला पानी के लिए जो 1958 में रिलीज हुई थी सन 2001 में देवालन साहब को हमारे देश का तीसरा हाइस्ट सिविलन अवार्ड बदमभूशन दिया गया फिर सन 2002 में देव साहब को दाना साहिब फाल के अवार्ड से नवाजा गया 3 दिसमबर 2011 को देव साहब इस दुनिया से चल बसे उनका निधन दिल का दौरा पढ़ने से हुआ देव साहब अपने आखिर के सालों तक फिल्मों में काम करते रहे उनकी आखरी फिल्म चार्च शीट उनके देहांत के कुछ महने पहले ही रिलीज हुई थी साल 2013 में जब भारतिय सीनमा के 100 साल पूरे हुए तब इंडिया पोस्ट ने देव साहब के सम्मान में एक पोस्टल स्टैम जारी किया देव साहब के फिल्मों के गाने सुनकर आज भी हम उने याद करते हैं इन सारे गानों में से सबसे ज़्यादा बहतरीन गाना चुनना बहुत ही मुश्किल होगा और ये तो हमारे परसनल चॉइस पर भी निरवर करता है लेकिन अगर कोई मुझ से पूछे कि देव साहब पर फिल्म आये गया मेरा फिवरिट गाना कौन सा है तो मैं चुनूंगा फिल्म हम दोनों का गाना मैं जिन्दगी का साथ निभाता चला गया और फिक्र को धुए में उड़ाता चला गया मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ एक गाना नहीं बलकि देव साहब के जिन्दगी का एक आदर श्वापके भी था उन्होंने ना कभी अपनी नीजी जीवन के उतार चड़ाओ ये फिल्मी करियर के फेलियर्स को खुद पर हावी होने दिया वेबस उसी उत्सा से अपना काम करते चले गए शायद इसलिए उन्हें एवगरीन कहा जाता था इस सदा बहार कलाकार को हमारा प्यार भरा सलाम लेडिस एंड जेंटलमेन प्रिजेंटिंग देवानंद